Hi guys, what's up and welcome back to GC 3.0। क्या हाल चाल मेरे प्यारे प्यारे बच्चों। और हम लोग पिछले लेक्चर में हम लोगों ने, जैसा आप लोग अपनी स्क्रीन पर देख रहे हो, हम लोगों ने एड्सॉर्प्शन आइसोथर्म कंप्लीट कर लिया था। हम लोगों ने यहाँ पर एड्सॉर्प्शन आइसोथर्म को कंप्लीट कर लिया था और एड्सॉर्प्शन आइसोथर्म के अंदर हम लोगों ने फ्रेडलिंच आइसोथर्म को यहाँ पर कंप्लीट कर लिया था। अब गाइस आगे चलते हैं मेरे प्यारे बच्चों, और आज के लेक्चर में मैं आपको एक छोटी सी चीज और सिखा देता हूं। दैट इज, हेडिंग डालेंगे आप लोग adsorption, हेडिंग डालेंगे सब लोग adsorption in solution phase. Sir इसका क्या मतलब होता है? मतलब सॉल्यूशन फेज के अंदर एड्सॉर्प्शन कैसे, हम आपकी बात समझ नहीं पा रहे, ये क्या कहना चाहते हो जरा ठीक से बताओ। तो बता रहे हैं मेरे प्यारे बच्चों, ध्यान से इस बात को सुनेंगे। देखो इमेजिन करो कि आप लोगों के पास में एक सॉल्यूशन है, ठीक है। इमेजिन करो आप लोगों के पास में सॉल्यूशन है। मान लो ये सॉल्यूशन मैंने बनाया है, इसमें मैंने मिलाया है एसेटिक एसिड। मान लीजिए आप लोग इस सॉल्यूशन में हम लोगों ने क्या मिलाया हुआ है, हम लोगों ने सॉल्यूशन में मिलाया हुआ है एसेटिक एसिड, और एसेटिक एसिड के साथ में हम लोगों ने इसके अंदर मिलाया हुआ है water. Acetic acid plus water का सॉल्यूशन है। अब गाइज मुझे एक बात बताओ, जैसे ही आप इसके अंदर लिथमस पेपर डालोगे तो लिथमस पेपर आपको रेड कलर का दिखाई देगा। लिथमस पेपर आपको रेड कलर का दिखाई देगा, क्यों? क्योंकि सॉल्यूशन के अंदर आपके एसिड है। क्या ये बात आपको समझ में आ रही है? नाउ इसके अंदर मेरे प्यारे बच्चों, जैसे ही मैं थोड़ी सी मात्रा में चारकोल ऐड कर देता हूं, जैसे मैं सॉल्यूशन में थोड़ी सी मात्रा में चारकोल ऐड कर देता हूं, चारकोल के ऐड करते ही क्या होगा, स्लोली एंड स्टेडीली चारकोल के इसके अंदर जाने के बाद मुझे क्या ऑब्जर्वेशन दिखाई देगा, दैट अपॉन एडिंग चारकोल, जैसे ही आप इसके अंदर चारकोल ऐड कर दोगे, जैसे ही आप लोग इसके अंदर चारकोल ऐड कर दोगे, you will observe that the concentration of acetic acid, that the concentration of acetic acid decreases. Acetic acid का कंसंट्रेशन धीरे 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 इसके अंदर डिक्रीज होता जा रहा है। And now after some time, and after some time, कुछ समय के बाद क्या होगा मेरे प्यारे बच्चों, कुछ समय के बाद क्या होगा, you will observe no change in litmus colour. यानी कि आपका जो लिथमस अभी अभी आपका जो मेरे प्यारे बच्चों जो लिथमस आप लोगों ने जो टेस्ट किया था, जो लिथमस का कलर, अभी आपके लिथमस पेपर का कलर जो रेड आ रहा था थोड़ी देर पहले, अब वो कलर के अंदर कोई चेंज दिखाई नहीं देगा। दैट मीन्स जितना भी एसिड हुआ करता था वो सारा का सारा चारकोल के ऊपर जाकर क्या हो जाएगा, वो सारा का सारा चारकोल के ऊपर जाकर एब्जॉर्ब हो जाएगा। क्या ये बात समझ में आ रही है आप लोगों को? And this is called as adsorption in solution phase. तो देयरफॉर यहां पर आप एक बात स्टार बनाकर लिख सकते हैं कि आपके जो सल्यूट्स होते हैं, solutes are adsorbed, solutes are adsorbed by solid, by solid adsorbents, by solid adsorbents from their solution, from their solution. उनको उनके सॉल्यूशन में से निकाल कर अपनी सरफेस पर एब्जॉर्ब कर लेते हैं solid adsorbent, and this is called as adsorption in solution phase. क्या ये बात समझ में आ गई? बहुत इजी कॉन्सेप्ट है, मुझे नहीं लगता कि इसके अंदर कोई ज्यादा दिमाग लगाने की जरूरत है। मतलब अभी तक आप लोग सिर्फ गैसेस के बारे में पढ़ रहे थे कि जो आपके रूम में गैस मौजूद है, अगर मैं चारकोल रख दूं तो सारी गैस चारकोल पर एब्जॉर्ब हो जाएगी। लेकिन यहाँ पर मैं क्या देखता हूँ कि अगर मेरे पास में एक ओरिजिनल बढ़िया वाला सोल्यूशन है तो सोल्यूशन में से भी जो आपके सॉल्यूट होते हैं, सॉल्यूट को आपका जो एडजॉर्बेंट होता है वो अपने ऊपर निकाल कर एब्जॉर्ब कर लेता है, and this is called as adsorption isotherm, adsorption in solid, uh, solution phase. आगे चलते हैं। Um, गाइस, इसके लिए जो इक्वेशन बनेगी, इसके लिए जो इक्वेशन बनेगी वो इक्वेशन क्या बनेगी? ऑब्वियसली याद करो हम लोगों ने जो इसकी इक्वेशन बनाई थी और हम लोगों ने इसका जो ग्राफ बनाया था, मैं पैरेलली यहाँ पर ग्राफ भी बनाना चलता हूँ ताकि हम लोगों को कोई ज़्यादा तकलीफ ना आए। तो देखो, एक एक्सिस हमने ये बनाया था, एक एक्सिस हमने ये बनाया था, सब याद करेंगे। यहाँ पर हम लोगों ने लॉग एक्स बाय एम रखा था और यहाँ पर हम लोगों ने पिछले ग्राफ में लॉग पी रखा था, पी फॉर प्रेशर। लेकिन यहाँ पर मैं एक नया टर्म यूज कर रहा हूँ, लॉग सी। लॉग सी मैं इस एक्सिस पर यूज कर रहा हूँ, लॉग एक्स बाय एम मैं यहाँ यूज कर रहा हूँ। तो यहाँ पर इसकी इक्वेशन क्या बनेगी, X by M is equal to K C to the power one by N. Equation exactly same रहेगी, where X is the mass of solvent जो कि एब्जॉर्ब हो रहा है, M is the mass of your adsorbent जिसके ऊपर हमें इसको एड्सॉर्ब करना है। एंड सी क्या है? C is the concentration of solution, आपके सॉल्यूशन का कॉन्सेंट्रेशन कितना है। वहीं पर आप लोग सब जानते हैं के और एन, ये दोनों बेसिकली आपके कांस्टेंट होते हैं, ये दोनों आपके कांस्टेंट होते हैं और ये दोनों किस पर डिपेंड करेंगे? Nature of your solve, sorry mass of solute लिखना पड़ेगा मुझे, this is the mass of solute. Solute कौन? जैसे एसेटिक एसिड सॉल्यूशन है, एसेटिक एसिड को पानी में मिलाया तो एसेटिक एसिड सॉल्यूट और पानी सॉल्वेंट, तो हमें सॉल्यूट यानी एसेटिक एसिड को हमारे चारकोल पर एड्सॉर्ब करना है। तो एसेटिक एसिड का मास कितना है, वो एड्सॉर्बेंट का मास कितना है, मतलब तुमने चारकोल कितना लिया और कॉन्सेंट्रेशन कितना है आपके सॉल्यूशन का। अब जब आप इसे लॉग में कन्वर्ट करेंगे, नाउ जब आप इसे लॉग में कन्वर्ट करेंगे तो ये हो जाएगा log base ten x by m is equal to x by m is equal to, भाई देखो इक्वेशन आप पूरी की पूरी यहीं से उठा लो, ये वाली इक्वेशन आप पूरी की पूरी उठा लो, लॉग वाली हमने यहाँ की क्या, ये वाली देखो, ये देखो मैंने यहाँ पर आपको सिखाया था एल एन मतलब natural log, log base E, तो या तो आप लॉग बेस टेन में कन्वर्ट कर लो तो टू पॉइंट थ्री जीरो थ्री से मल्टीप्लाई करना रहेगा, या सिंपल नेचुरल लॉग ले लो। चलो हम लोग भी यहाँ पर नेचुरल लॉग ले लेंगे, हम लोग वहां पर भी नेचुरल लॉग ले लेंगे, हम लोग लॉग बेस टेन लेकर काम नहीं करेंगे, हम इसको नेचुरल लॉग ले लेते हैं, हम इसको एल एन लिख लेते हैं, हम इसे क्या ले लेते हैं, एल एन। तो natural log x by m is equal to natural log k plus one by n, property के हिसाब से नीचे उतर के आ जाएगा और ये हो जाएगा एल एन सी। नाउ हम लोग सब जानते हैं कि ये आपका y हो गया, ये हो गया तुम्हारा m, ये हो गया तुम्हारा x और ये हो गया तुम्हारा c। तो y is equal to m x plus c के हिसाब से आप लोगों को यहाँ पर जो इक्वेशन के हिसाब से जो ग्राफ देखने को मिलेगा वो ऑब्वियसली पहले ऐसा ही देखने को मिलेगा। ये, ये आपका स्लोप हो जाएगा, this will be your slope, है ना। स्लोप क्या हो जाएगा, वन बाय एन, और ये आपका इंटरसेप्ट हो जाएगा, इंटरसेप्ट, इंटरसेप्ट क्या हो जाएगा, एल एन के। कोई दिक्कत? तो भाई ग्राफ तो बिल्कुल पहले जैसा ही है, ग्राफ तो बिल्कुल पहले जैसा ही है, कोई दिक्कत वाली बात है ही नहीं। बस यहां पर एक चीज चेंज हो गई, वो हो गया आपका कॉन्सेंट्रेशन, दैट्स इट। उसके अलावा यहां पर कोई भी बड़ा चे-, चेंज नहीं है, ठीक है। नाउ ये जो adsorption है, ये जो आपका आपने यहाँ पर जो adsorption लिया है, ये adsorption किन चीजों पर डिपेंड करता है? Adsorption will depend on, adsorption will depend on कौन सा adsorption प्यारे बच्चों, कौन सा adsorption? ये वाला जो आपने अभी सॉल्यूशन में से किया है। पहली चीज is the concentration of your solution, आपके सोल्यूशन का कंसंट्रेशन कितना है। भाई मुझे एक बात बताओ, अगर आपके सोल्यूशन का कॉन्सेंट्रेशन ज्यादा है, मतलब कि उसमें सॉल्यूट की मात्रा सॉल्वेंट के अंदर ज्यादा है, तो कॉन्सेंट्रेशन अगर आपका अच्छा होगा तो फिर तो कोई दिक्कत वाली बात ही नहीं है। तो यहां पर आप ब्रैकेट में लिख लीजिएंगे, लिख लेंगे if the concentration of solute is more adsorption will be more. सीधी सी बात है, adsorption will be more, बिल्कुल सीधा सा कॉन्सेप्ट है। दूसरा मेरे प्यारे बच्चों, अगर मैं आपसे यहां पर डिस्कस करूं, दूसरी चीज क्या होगी, टेम्परेचर। अगर आप टेम्परेचर बढ़ाओगे, if temperature increases adsorption decreases, मतलब कि दूसरा कॉन्सेप्ट आप लोगों को यहां पर ध्यान रखना है कि अगर आप सॉल्यूशन में भी adsoprtion कर रहे हो, अब यहां पर गैस की बात नहीं, अब यहां पर सॉल्यूशन में भी अगर आप adsoprtion कर रहे हो तो टेम्परेचर कम ही रखना है, मतलब टेम्परेचर पर भी मैटर डिपेंड करेगा कि आप कितना टेम्परेचर ले रहे हो। तीसरा सरफेस एरिया, तीसरा क्या है मेरे प्यारे बच्चों, सरफेस एरिया। जितना ज्यादा सरफेस एरिया होगा उतना ज्यादा adsoprtion होगा। तो more surface area more will be adsorption, ठीक है। तो गाइज यहां पर आपका एड्सॉर्प्शन आइसोथर्म पूरी तरीके से कंप्लीट होता है। नाउ विद दिस आपका adsoprtion पूरी तरीके से 100% कंप्लीट होता है। हम लोगों ने adsoprtion इन सॉल्यूशन नहीं देखा था, वो हम लोगों ने आज के लेक्चर में देख लिया। इतना नोट कर लीजिए, फिर हम लोग आगे बढ़ते हैं। नोट इट डाउन गाइस, ठीक है, आगे बढ़े। चलिए तो गाइस अब हम लोग यहां पर हमारा नया टॉपिक स्टार्ट करने वाले हैं जिसका नाम है catalysis. नया टॉपिक स्टार्ट करने वाले हैं जिसका नाम क्या है प्यारे प्यारे बच्चों, गुलजारी लालो, catalysis. Now what do you mean by catalysis? Guys मैंने देखा कि अगर मेरे पास में 2 मोल्स ऑफ KClO3 नामक कंपाउंड है तो मुझे इसे लगभग सिक्स थर्टी, अ, सिक्स सिक्सटी थ्री से 823 केल्विन्स तक स्ट्रांगली हीट करना पड़ता था। मुझे इसे क्या करना पड़ता था? मुझे इसे स्ट्रांगली हीट करना पड़ता था, तब कहीं जाकर मुझे मेरा प्रोडक्ट 2 मोल्स ऑफ KCl प्लस 3 मोल्स ऑफ ऑक्सीजन गैस मिलती थी। ये मैंने ऑब्जर्व किया। लेकिन इस केमिकल रिएक्शन में, अगर मैं इस केमिकल रिएक्शन में 2 मोल्स ऑफ KClO3 2 moles of KClO3 के अंदर अगर मैं MnO2 नाम का कंपाउंड मिला दूं, तो यहां पर मैं क्या देखता हूं कि ना सिर्फ ये केमिकल रिएक्शन लोअर टेम्परेचर पर हो रही है, मतलब we have to simply heat this compound at इतना टेम्परेचर। यहां देखो, यहां पर ज्यादा टेम्परेचर लगता था, यहां पर कम टेम्परेचर लग रहा है। यहां पर ये रिएक्शन थोड़ी स्लो हो रही थी, धीरे धीरे हो रही थी, लेकिन जैसे ही मैंने यहां पर के एम एन ओ टू डाला इसके अंदर, ये रिएक्शन में क्या देखता हूं, ये रिएक्शन में देखता हूं कि रिएक्शन एकदम फास्टर रेट पर हो रही है। The rate of chemical reaction increases over here. क्या बात समझ में आ गई? तो यहां पर क्या हुआ, देयरफॉर यहां पर एम एन ओ टू ने कोई ना कोई तो काम किया होगा। तो एम एन ओ टू ने क्या काम करा, M N O two here act as a catalyst. इसने किस प्रकार काम किया, इसने एक कैटलिस्ट की तरह यहां पर काम किया। M N O two played a role of catalyst. तो यहां पर हमें अब कुछ पता चला कि यार दुनिया में केमिकल रिएक्शन के रेट के साथ में, केमिकल रिएक्शन की स्पीड के साथ में खिलवाड़ करने के लिए कुछ केमिकल सब्सटेंसेस का इस्तेमाल किया जा सकता है। कोई दिक्कत? और जब इसके बारे में डिटेल में स्टडी किया गया, सो इन 1935 हमारे साइंटिस्ट जिनका नाम था चाचा बर्जेलियस, हमारे बर्जेलियस चाचा ने named such compounds, he named such compounds, he named such compounds as, as catalyst, as catalyst. उन्होंने इन कंपाउंड को कैटलिस्ट नाम दिया। किसको? ये MnO2 जैसे कंपाउंड को। Now what are basically catalyst, कैसे कैटलिस्ट होते क्या हैं? तो यहां पर लिखेंगे that catalyst are the chemical compounds, catalyst are the chemical compounds that increase और डिक्रीज। देखो बहुत बड़ा मिसकंसेप्शन कई सारे बच्चों के मन में होता है कि कैटलिस्ट सिर्फ केमिकल रिएक्शन के स्पीड को बढ़ा देते हैं। नहीं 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 नहीं, कुछ कुछ केमिकल रिएक्शन की स्पीड को कम करने का भी काम करते हैं। So catalyst are the chemical compound that increase और decrease the rate of a chemical reaction, rate of a reaction, किसी भी केमिकल रिएक्शन के रेट को ये बढ़ाने का या घटाने का काम कर सकते हैं विदाउट participating, without participating chemically, without participating chemically in it, यानी कि इन केमिकल रिएक्शंस के अंदर खुद पार्टिसिपेट नहीं करेंगे केमिकल रिएक्शन के अंदर। मतलब कि जिस कंडीशन में आप MnO2 को जिस अमाउंट में, जितनी मात्रा में, जिस स्थिति में, जिस कंडीशन में आप MnO2 को इस केमिकल रिएक्शन के अंदर डालोगे, ये एग्जैक्टली वही क्वांटिटी में, वही कंडीशन में, वही मात्रा में, वही सिचुएशन में रिएक्शन से बाहर आ जाएगा। मतलब हुआ क्या? मतलब हुआ ये कि जो आपका कैटलिस्ट है इसने केमिकल रिएक्शन के रेट को बढ़ा या घटा दिया, लेकिन खुद पट्टे ने उसके अंदर केमिकली पार्टिसिपेट नहीं करा है। यानी कि मेरी भाषा में कैटलिस्ट और कोई नहीं, शादी कराने वाला पंडित है। मतलब पंडित जी आएंगे और शादी करवाएंगे। पंडित जी अगर अच्छे हुए तो शादी जल्दी हो जाएगी, पंडित जी अगर बहुत ज्यादा अच्छे हुए तो शादी धीरे होगी। तो पंडित जी का काम शादी करवाना होता है। अब पंडित जी चाहें तो शादी जल्दी करवा दें या धीरे करवा दें, लेकिन आपने कभी देखा है कि पंडित जी शादी में आए और बोले ओहो मेरा मन तो दुल्हन पे आ गया है और आज ये पंडित दुल्हन लेके भागेगा, आहा हा। क्या आपने कभी ऐसा किसी पंडित जी को करते हुए देखा है? नहीं। कोई भी पंडित शादी में आता है तो दूल्हा और दुल्हन की शादी करवाता है और खुद चला जाता है। क्या कभी किसी पंडित को तुमने दूल्हे से शादी करते हुए देखा है? क्या कभी तुमने किसी पंडित को दुल्हन से शादी करते हुए देखा है? नहीं। मतलब पंडित शादी करवाता है पर खुद शादी नहीं करता है। वहां पर मंडप में पंडित जी खुद शादी नहीं करते हैं, वो शादी करवाते हैं। ठीक उस तरह कैटलिस्ट भी खुद किसी भी कंपाउंड के साथ में केमिकली रिएक्ट नहीं करते, केमिकल पार्टिसिपेशन शो नहीं करते। वो सिर्फ क्या करते हैं, वो सामने वाली रिएक्शन के रेट को बढ़ाने का या घटाने का काम करते हैं। क्या इसके अंदर कोई भी दिक्कत? ठीक चीज आप यहां पर देखो, जब यहां पर कैटलिस्ट एब्सेंट था, जब यहां पर एब्सेंस थी कैटलिस्ट की, आप देखो केमिकल रिएक्शन धीरे धीरे हो रही है और ज्यादा टेम्परेचर लग रहा है। लेकिन आप देखो जब आपने यहां पर कैटलिस्ट डाल दिया तो रिएक्शन कम टेम्परेचर पे जल्दी स्पीड में हो गई, फास्टर स्पीड में हो गई। So that is the role of catalyst. क्या ये बात समझ में आई मेरे प्यारे बच्चों आप लोगों को? कोई दिक्कत? देख लो ध्यान से, अगर इसके अंदर किसी भी प्रकार की कोई भी प्रॉब्लम आ रही है तो देख लो। सब अनअकैडमी से आ गया है एक और शानदार अपडेट, Unacademy Combat, जो कि इस बार NTSE स्पेशल होने वाला है। That means based on the NTSE syllabus. January 9th एक बजे 60 मिनट्स का क्वेश्चन पेपर होगा, 40 क्वेश्चंस इसके अंदर आएंगे और इसके अंदर स्कॉलरशिप आपको मिलेगी for IIT JEE, NEET foundation and NEET Unacademy plus subscription. Top 3 students को यहाँ पर मेडल भी मिलने वाला है, gold medal, silver medal and bronze medal. Guys अगर आप इस कॉम्बैट के अंदर अगर आप रैंक्स लेकर आते हो तो रैंक वाइज भी आपको इसके अंदर बहुत सारा फायदा मिलने वाला है। सिलेबस गाइज आप लोग यहाँ से फॉलो कर सकते हो। सिलेबस मेंटल एबिलिटी पर होने वाला है एंड स्कॉलिस्ट एप्टीट्यूड टेस्ट, यानी जो टिपिकल आपका एनटीएसई का सिलेबस होता है वही होता है। सो गाइज देर किस बात की, enrol in Unacademy Combat now. हाँ, और क्या बोल रहा था मैं, catalysis क्या होता है? तो guys the phenomenon with which a catalyst, so the phenomenon in which catalysis increase or decrease the rate of a chemical reaction, and the phenomenon and the phenomenon is called as catalysis. Catalysis, I mean catalysis. कोई दिक्कत, कोई परेशानी, पक्की बात, 100% क्लीन। नोट करो, स्क्रीनशॉट लो, आगे बढ़ते हैं फिर फटाफट से। दो इंपॉर्टेंट बातें मैं आपको और बताऊंगा, ठीक है। चलिए ग्रेट, आगे बढ़ते हैं। नाउ मेरे प्यारे बच्चों, यहां पर दो इंपॉर्टेंट टर्म्स आपको सीखना मेरे फात में बहुत ज्यादा जरूरी है। दैट इज, पहली टर्म इज promoters एंड दूसरी term poisons. Promoters and poisons. Now what do you mean by promoter and what do you mean by poisons? सबसे पहले मैं पॉइजन की स्पेलिंग चेक करूंगा, P O I, poi and S O N S sons, यानी कि जितने भी लड़के हैं वो पॉई हैं, पॉई पॉई। ओके, तो प्रमोटर एंड पॉइजन। मेरे प्यारे बच्चों, आप लोगों ने पंडित जी को शादी में आते हुए देखा होगा, लेकिन आप लोगों ने पंडित जी के साथ में एक असिस्टेंट भी देखा होगा, मतलब कि promoters वही हैं। So basically promoters are the substances, promoters are the substances that increases the efficiency of, that increases the efficiency of promoters, ये, uh, सॉरी, ऑफ कैटलिस्ट। आपके जो कैटलिस्ट होते हैं मेरे प्यारे बच्चों, कैटलिस्ट की एफिशिएंसी को बढ़ाने का काम कौन करते हैं? promoters. यानी promoters ऐसे सब्सटेंसेस है जिनकी प्रेजेंस में कैटलिस्ट खुल के काम करता है, कैटलिस्ट एकदम मस्त मोला होके काम करता है। क्या इसके अंदर कोई दिक्कत? इसका सबसे बेस्ट एग्जाम्पल जो मैं आपको दे सकता हूं, इसका सबसे बेस्ट एग्जाम्पल है मॉलिब्डेनम।
Molybdenum, molybdenum symbol M O. Basically molybdenum एक बहुत अच्छा प्रमोटर है, तो molybdenum is a promoter, molybdenum is a promoter of iron in Haber process. हम लोग सब जानते हैं हमारी जो हाबर प्रोसेस होती है, हाबर प्रोसेस, हाबर प्रोसेस क्या होती है? हाबर प्रोसेस में आप नाइट्रोजन गैस का ट्रीटमेंट हाइड्रोजन गैस के साथ में करते हो under very high temperature, under very high pressure, जिसमें आप आयरन को एज ए कैटलिस्ट डालते हो एंड मॉलिब्डेनम को उसका प्रमोटर डालते हो, तब कहीं जाकर आपको अमोनिया नाम की गैस दिखाई पड़ती है। सो बेसिकली इस केमिकल रिएक्शन के अंदर मॉलिब्डेनम क्या हो गया आपका प्रमोटर। अच्छा, तो सर पॉइजन क्या होता है? गाइस हमेशा ध्यान रखना, जब कभी भी आप ये हाबर प्रोसेस कर रहे होते हो तो स्टार बनाकर हम लोग नोट करेंगे that during this process, that during this process, ये प्रोसेस करते वक्त, during this process arsenic, arsenic and carbon monoxide, arsenic and carbon monoxide are remove, are removed from the chamber, are removed from the chamber. यानी इस बात का खासा ख्याल रखा जाता है कि जब हम हाबर प्रोसेस करें तब हाबर प्रोसेस करते वक्त उस चेंबर के अंदर गलती से भी आर्सेनिक और कार्बन मोनोऑक्साइड के ट्रेसेस भी ना रह जाएं। ट्रेसेस मतलब अवशेष, टुकड़े जरा सी मात्रा में भी नहीं रह जाए। क्यों? क्योंकि promote poisons, basically poisons are the substances, basically poisons are the substances that decreases, yes, that decreases the efficiency of your catalyst, of your catalyst. आपके कैटलिस्ट की एफिशिएंसी को डिक्रीज करने का काम पॉइजन्स करते हैं। तो बेसिकली यहां पर आपके पॉइजन का सबसे बेहतर और सबसे शानदार एग्जाम्पल क्या हो गया? कार्बन मोनोऑक्साइड एंड आर्सेनिक। ये दोनों posions हैं। Basically both of them are poisons for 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 iron. They are poisons for iron during Haber process. आपकी जो हाबर प्रोसेस होती है, हाबर प्रोसेस के अंदर ये बेसिकली क्या होता है मेरे प्यारे बच्चों, posions की तरह काम करते हैं। कोई दिक्कत?
कोई परेशानी, आराम से इसको नोट कर लो। फिर अपन आगे चलते हैं और बात करते हैं होमोजीनियस एंड heterogeneous catalysis की। चलो नोट कर लिया, आगे बढ़े, ग्रेट। चलिए नेक्स्ट हेडिंग डालेंगे हम लोग प्यारे प्यारे बच्चों के साथ में। मैं अगली हेडिंग डालूंगा, हेडिंग डालूंगा homogeneous, homogeneous and heterogeneous, homogeneous and heterogeneous catalysis, homogeneous and heterogeneous catalysis. मेरे प्यारे प्यारे बच्चों हेडिंग डालेंगे होमोजीनियस एंड heterogeneous catalysis. नाउ मेरे प्यारे बच्चों ये क्या होता है, देखो मेरी बात समझना। होमो मतलब सेम, भाई ये हम लोग बचपन से जानते हैं, होमो मतलब सेम एंड हेटेरो मतलब डिफरेंट, होमो मतलब सेम एंड हेटेरो मतलब डिफरेंट। तो बेसिकली homogeneous catalysis का मतलब होता है it is the process, homogeneous catalysis is a process in which the reactant, यानी जिसमें आपके जो रिएक्टेंट होते हैं, रिएक्टेंट एंड आपके कैटलिस्ट, आपके रिएक्टेंट एंड आपके catalyst are in same physical state, they are in same physical state. यानी कि अगर आपका रिएक्टेंट भी गैस है तो कैटलिस्ट भी गैस होगा, रिएक्टेंट लिक्विड है तो कैटलिस्ट भी लिक्विड होगा, रिएक्टेंट सॉलिड है, आहा हा, सॉलिड रिएक्टेंट दूसरे सॉलिड रिएक्टेंट के साथ में कभी रिएक्ट ही नहीं करेगा, क्योंकि सॉलिड कंडीशंस में मॉलिक्यूल्स की जो, um, काइनेटिक एनर्जी होती है वो कम होती है, दे कैन नॉट मूव, उनके पास में मूवमेंट नहीं होता, इसलिए एक सॉलिड दूसरे सॉलिड के साथ कभी रिएक्ट नहीं करेगा। रिएक्शन करने के लिए आपको लिक्विड या गैसियस फॉर्म में ही रिएक्टेंट चाहिए। हाँ, एक सॉलिड रिएक्टेंट लिक्विड रिएक्टेंट के साथ रिएक्ट कर सकता है, एक सॉलिड रिएक्टेंट गैस के साथ रिएक्ट कर सकता है, लेकिन एक सॉलिड दूसरे सॉलिड के साथ रिएक्ट नहीं कर सकता। तो यहां पर मेरा यही आपको कहने का मतलब है कि सॉलिड सॉलिड के साथ नहीं जाएगा। तो यहां पर हम लोग अगर इसका कुछ एग्जाम्पल लेकर देखें तो गाइस मेरे प्यारे बच्चों आपको मैं इसके कौन-कौन से एग्जाम्पल कराऊं। जैसे मान लो तुम्हारे पास में सल्फर डाइऑक्साइड नाम की गैसवती है और इस गैसवती को तुमने ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट करवाया, ऑक्सीजन भी मेरे प्यारे बच्चों गैसवती है, तो यहाँ पर आपका जो प्रोडक्ट बनेगा वो SO3 बनेगा और ये भी गैसवती होगा, लेकिन हमारा लेना देना रिएक्टेंट के साथ में। तो यहाँ पर आप देखो कि आपके दोनों रिएक्टेंट गैसियस स्टेट में है। अगर यहाँ पर कैटलिस्ट के तौर पर मैं नाइट्रोजन मोनोऑक्साइड का इस्तेमाल कर लूं, तो नाइट्रोजन मोनोऑक्साइड गैस है। तो ये हो गया आपका homogeneous catalysis, ये हो गया मेरे प्यारे बच्चों आपका homogeneous catalysis. एक और एग्जाम्पल उठा के करवाऊं, चलो सर एक और एग्जाम्पल करवाओ, मजा आएगा। तो मान लो अगर तुम्हारे पास में ईस्टर है, C H three C O O C two H five, जैसे मान लो आपके पास में एक ईस्टर है, ईस्टर अभी लिक्विड फॉर्म में होगा, आपने इसमें मिलाया पानी, पानी भी लिक्विड फॉर्म में है। जैसे ही आपने इसके अंदर एसिड डाला, हाइड्रोक्लोरिक एसिड, वो भी लिक्विड फॉर्म में है, तो आपको आपका प्रोडक्ट मिल जाएगा C H three C O O H plus C two H five O H. तो यहां पर आप देखो रिएक्टेंट एंड कैटलिस्ट सब अपने लिक्विड फॉर्म में है, all of them are in their liquid form. मेरे प्यारे प्यारे बच्चों कोई दिक्कत? सर एक और एग्जाम्पल बता दो, कभी पूछ लिया किसी ने, हमारे बाबू सोना ने, तो हम क्या करेंगे, तो C six H C twelve H twenty two O eleven, ये क्या है तुम्हारा शुगर। शुगर को आप अभी डिसॉल्व कर लो पानी के अंदर तो लिक्विड फॉर्म में आ जाएगा, एक्वस फॉर्म में आ जाएगा। जैसे आप इसके अंदर एसिड डालोगे H two S O four obviously liquid form में होगा, तो ये कन्वर्ट हो जाएगा C six H twelve O six glucose में and C six H twelve O six fructose में, ग्लूकोज एंड फ्रक्टोज। तो मेरे प्यारे बच्चों आप खुद देखो यहां पर भी catalyst and reactant same physical state में, तो this is called as homogeneous catalysis, इसे homogeneous catalysis बोला जाता है। फटाफट इसको नोट करो, फटाफट इसको नोट करो, फिर हम लोग आगे बढ़ेंगे। नोट करो प्यारे बच्चों, नोट करो। चलो ग्रेट, बहुत ही बढ़िया काम चल रहा है, एकदम पीएचडी जैसा काम चल रहा है, पेडी पेडी। चलो आगे बढ़े, ग्रेट। नो मेरे प्यारे बच्चों, अगर मैं आप लोगों से heterogeneous catalysis की बात करूं, अगर मैं आप लोगों से heterogeneous catalysis की बात करूं, तो heterogeneous catalysis क्या होता है मेरे गुलजारी लालो? तो heterogeneous catalysis का मतलब होता है जब आपके रिएक्टेंट, व्हेन आपके जो रिएक्टेंट होते हैं, when reactant and catalyst, when reactant and catalyst are, अरे लिख लेने दे रे, when reactant and catalyst are in are in different physical state, are in different different physical state. जब ये एक दूसरे से डिफरेंट फिजिकल स्टेट में हो, यानी अगर आपका रिएक्टेंट लिक्विड है तो कैटलिस्ट सॉलिड हो जाए, ऐसी कंडीशन में आप इसे heterogeneous catalysis मानकर आगे बढ़ेंगे। तो क्या मैं आपको इससे कुछ एग्जाम्पल कराऊं? डेफिनेटली सर, एग्जाम्पल के बिना तो मजा नहीं आएगा। तो चलो एक एग्जाम्पल हम लोग इसका उठाते हैं। मान लीजिए तुम्हारे पास में two moles of sulphur dioxide नाम की गैस है, आपने इसको ऑक्सीजन नाम की गैस के साथ रिएक्ट करा, लेकिन यहाँ पर आपने प्लेटिनम को एज अ कैटलिस्ट मान लिया which is in solid state, तो सल्फर ट्राइऑक्साइड नाम की गैस मिलेगी। तो यहाँ पर तुम्हारा रिएक्टेंट और प्रोडक्ट अलग अलग फिजिकल स्टेट में चला गया, सॉरी रिएक्टेंट और कैटलिस्ट अलग अलग फिजिकल स्टेट में चला गया। और आपकी सबसे famous Haber process, nitrogen gas है, हाइड्रोजन नामक प्राणी भी गैस है, लेकिन यहां पर आप आयरन को एज अ कैटलिस्ट यूज करते हो जो कि सॉलिड है, तो यहां पर आपको अमोनिया नाम का प्रोडक्ट मिलता है जो कि डेफिनेटली अपने गैसियस फॉर्म में, उससे हमको खैर कोई लेना देना नहीं है, लेकिन हमको ये समझना है कि यहाँ पर कैटलिस्ट और रिएक्टेंट बिल्कुल एक दूसरे से अलग अलग फिजिकल स्टेट में है। और एक बहुत ही कॉमन एग्जाम्पल मैं आपको बताता हूं, हम लोग सब जानते हैं हमारे जो वेजिटेबल ऑयल्स होते हैं, वेजिटेबल ऑयल्स, जब आप इस वेजिटेबल ऑयल्स के अंदर हाइड्रोजन नामक गैस को ऐड करते हो, जब आप आपके वेजिटेबल ऑयल के अंदर हाइड्रोजन नामक गैस को ऐड करते हो तो यहां पर आपको सैचुरेटेड ऑयल मिलता है, यहां पर आप लोगों को सैचुरेटेड ऑयल मिलता है, लेकिन हाइड्रोजन यहां पर गैस है, वेजिटेबल ऑयल लिक्विड है, लेकिन आप इसमें कैटलिस्ट क्या यूज कर सकते हो, निकल, प्लेटिनम या पैलेडियम, ये तीनों ही सॉलिड है। तो ये तीनों कैटलिस्ट ना तो इससे ना तो इससे मैच कर रहे हैं, ये गैस है, ये लिक्विड है, लेकिन ये सॉलिड है। तो ये वाली जो एग्जाम्पल है ये भी आपके heterogeneous catalyst की ही एक बढ़िया वाली एग्जाम्पल है। कोई दिक्कत मेरे प्यारे प्यारे बच्चों, मेरे लाडलो, क्या आपको इसके अंदर किसी भी प्रकार की कोई दिक्कत? पक्का हंड्रेड परसेंट क्लियर? ग्रेट। अब हम लोग आगे बढ़ते हैं और स्टार्ट करते हैं adsorption I theory, theory of adsorption, adsorption theory start करते हैं, adsorption theory. Now guys, adsorption theory जो है इसके दो पहलू है हमारे पास में। पहली एक ओल्ड थ्योरी है, एक old adsorption theory हमारे पास में थी, old adsorption theory. सर ये क्या कहती है, old adsorption theory क्या कहती है? देखो old adsorption theory यानी जो तुम्हारे पुराने जमाने के साइंटिस्ट थे वो ये बोलते थे कि जब आपके कैटलिस्ट के ऊपर रिएक्टेंट आकर एड्सॉर्ब करते थे। समझना, यानी यहां पर साइंटिस्ट लोगों ने हमें क्लियरली बोल दिया कि आपके adsoprtion नाम का फिनोमिनन देखने को मिलता है catalysis के अंदर। यानी आप जो भी कैटलिस्ट मिलाते हो केमिकल रिएक्शन के स्पीड को बढ़ाने या घटाने के लिए, वो कैटलिस्ट एक्चुअली में अपने खुद की सरफेस पर रिएक्टेंट को एड्सॉर्ब कर लेता है, रिएक्टेंट को चिपका लेता है। अब क्या होगा, मान के चलो कि इमेजिन करो कि ये तुम्हारा कैटलिस्ट है, इमेजिन करो ये तुम्हारा कैटलिस्ट है। अब कैटलिस्ट की सरफेस पर जैसे जैसे रिएक्टेंट की मात्रा बढ़ने लगेगी, कैटलिस्ट की सरफेस पर जैसे जैसे रिएक्टेंट की मात्रा बढ़ने लगेगी, रिएक्टेंट की क्वांटिटी बढ़ने लगेगी, आपको ये फील होने लगेगा that the concentration of reactant increases. तो old adsorption theory क्या कहती है? old adsorption theory बोलती है that as the concentration, as the concentration of reactants increases on the surface of catalyst, the rate of reaction increases. बस इतना सा सिंपल सा इनका कहना था कि जैसे ही आपने कैटलिस्ट को डाला, कैटलिस्ट क्या करेगा, कैटलिस्ट इन सब रिएक्टेंट्स को पकड़ के अपनी सरफेस पे ले आएगा। अभी क्या हो रहा होगा, अब ये रिएक्टेंट हो सकता है एक दूसरे से दूर दूर भाग रहे हो। अभी क्या हो रहा होगा, ये रिएक्टेंट एक दूसरे से दूर दूर भाग रहे होंगे। अब जब ये रिएक्टेंट दूर दूर भागेंगे तो रिएक्शन कैसे करेंगे भाई? इनको रिएक्शन करने के लिए एक जगह, एक प्लेटफॉर्म, एक स्टेज चाहिए ना। तो ये एड्सॉर्बेंट, ये जो तुम्हारा कैटलिस्ट है, ये कैटलिस्ट क्या करेगा, ये कैटलिस्ट इन रिएक्टेंट्स को अपनी सरफेस पर बुलाकर एड्सॉर्ब कर लेगा। क्या कर लेगा? अपनी सरफेस पर बुलाकर एड्सॉर्ब कर लेगा। अब जैसे जैसे रिएक्टेंट की मात्रा, रिएक्टेंट का कॉन्सेंट्रेशन कैटलिस्ट की सरफेस पर बढ़ने लगेगा, आपको देखने को मिलेगा कि अब इनके बीच में केमिकल रिएक्शन होना स्टार्ट हो गई है एंड केमिकल रिएक्शन का रेट धीरे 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 मेरे प्यारे बच्चों क्या होने लगा है, यहां पर बढ़ने लगा है। क्या इसके अंदर कोई दिक्कत? अच्छा, हम लोग ये सब एक बात और जानते हैं हम लोग सब एक बात और जानते हैं दैट एज adsorption, हम लोग सब जानते हैं, हम लोग सब पढ़ के आए, मैंने आपको पढ़ाया है that as adsorption is a is an exothermic process. भाई ये एक प्रकार की एक्सोथर्मिक प्रोसेस है। We all know that your adsorption is an exothermic process. तो यहां पर जब adsorption होने लगा होगा, ये सरफेस पे से हीट निकल रही होगी, सरफेस पे से एनर्जी निकल रही होगी। अगर मान लो यहां पर फिजिसॉर्प्शन हो रहा होगा तो 20 से 40 किलो जूल पर मोल की एनर्जी निकल रही होगी, लेकिन जो भी निकल रही है एनर्जी तो निकल रही है। सो ये जो एनर्जी यहां पर रिलीज हो रही है, ये एनर्जी का इस्तेमाल रिएक्टेंट कर लेते हैं प्रोडक्ट बनाने के लिए। तो hence the released energy, hence the released energy is utilized, is utilized, is utilized by the, by the reactant to form, to form products. क्या बात मेरे प्यारे बच्चों को समझ में आ रही है? प्रोडक्ट्स बनाने के लिए इसका इस्तेमाल होता है। यह है तुम्हारी टोटल old adsorption theory. मतलब अगर मैं old adsorption theory को, अगर मैं old adsorption theory को एक लाइन में या एक पॉइंट पे डिस्क्राइब करने के लिए बोलूं तो आप कैसे डिस्क्राइब करोगे? आप बस इतना बोलोगे कि सर old adsorption theory कहती थी कि जो कैटलिस्ट है वो रिएक्टेंट को अपनी सरफेस पर लाकर एक्यूमुलेट करता है, अपनी सरफेस पर लाकर एड्सॉर्ब करता है। क्यों एड्सॉर्ब करता है? क्योंकि रिएक्टेंट को एक सरफेस, एक स्टेज चाहिए रिएक्शन करने के लिए, और वो सरफेस, वो स्टेज आपका कैटलिस्ट प्रोवाइड करता है। तो कैटलिस्ट आता है, रिएक्टेंट को अपनी सरफेस पर एड्सॉर्ब करता है। जैसे जैसे adsorption ज्यादा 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 बढ़ता जाता है, रिएक्टेंट्स का कॉन्सेंट्रेशन सरफेस पर बढ़ता जाता है, और रिएक्टेंट का कॉन्सेंट्रेशन जैसे जैसे सरफेस पर बढ़ेगा वैसे वैसे रिएक्टेंट आपस में रिएक्ट करना शुरू कर देंगे। एक बात हम लोग और जानते हैं कि adsorption जो होती है वो तो एक एक्सोथर्मिक प्रोसेस होती है। तो ये adsorption करते वक्त जो हीट यहां से रिलीज हो रही होगी, जो एनर्जी यहां से रिलीज हो रही होगी, वो एनर्जी भी पूरी तरीके से यूटिलाइज की जा रही होगी बाय द रिएक्टेंट, ताकि वो रिएक्शन करके प्रोडक्ट बना सके। सो बेसिकली ये है तुम्हारी old adsorption theory. ये है मेरे प्यारे बच्चों आपकी old adsorption theory, ठीक है।
देख लो इसको ध्यान से, ठीक है, आगे बढ़े। चलिए, इसके बाद मार्केट में लॉन्च हुई तुम्हारी new theory. New theory basically new theory को ऐसे कोई अलग से स्पेसिफाई नहीं करते, लेकिन हाँ एक बात सब लोग ध्यान रखेंगे that new theory is basically a combination of, new theory is a combination of old theory, यानी आपकी जो पुरानी थ्योरी थी वो आज सही है, वो गंदी नहीं है, वो खराब नहीं है, वो सही है, लेकिन हमने उसके अंदर क्या करा, एक नया पॉइंट ऐड कर दिया, old theory and intermediate compound theory, and intermediate, intermediate compound theory. यानी आपकी जो पुरानी थ्योरी है वो बिल्कुल सही है, लेकिन हम उसके अंदर एक नई चीज ऐड कर देते हैं, इंटरमीडिएट कंपाउंड थ्योरी। नाउ ये थ्योरी क्या कहती है, ध्यान से सुनेंगे मेरे प्यारे बच्चों। ये थियोरी हमें कहती है कि आपके जो कैटलिस्ट होते हैं उनके बल्क में तो कुछ नहीं, लेकिन उनकी सरफेस पर फ्री इलेक्ट्रॉन्स अवेलेबल होते हैं। कैटलिस्ट की जो तुम्हारी कैटलिस्ट होते हैं, कैटलिस्ट की सरफेस पर फ्री इलेक्ट्रॉन्स अवेलेबल होते हैं। यानी यहां पर आप देखेंगे तो आपके कैटलिस्ट के इन पॉइंट्स पर, आपके कैटलिस्ट के ये वाले पॉइंट्स पर, ये वाले पॉइंट्स पर, ये वाले पॉइंट पर, ये पॉइंट पर, यहां पर, यहां पर, यहां पर और यहां पर जब आप देखेंगे तो यहां पर आपको क्या मिलेगा, यहां पर आपको बहुत सारी फ्री वैलेंसीज दिखाई देगी, बहुत सारी फ्री वैलेंसीज दिखाई देंगी। क्या ये बात समझ में आ गई? क्या ये बात आप लोगों को समझ में आ गई? कोई दिक्कत? अब क्या होगा, इनके कांटेक्ट में आएंगे तुम्हारे रिएक्टेंट, आपके रिएक्टेंट इनके कांटेक्ट में आएंगे। यानी हम लोग पॉइंट नंबर वन कहां पर लिखेंगे, चलो हम आगे लिख लेंगे, लेकिन अभी हम देखेंगे कि जैसे ही रिएक्टेंट इनके कांटेक्ट में आते हैं adsorption शुरू हो जाता है। तो यहां पर हम एक काम करते हैं, इसको एरो के ऊपर ही लिख लेते हैं कि adsorption of reactant on the surface of, on the surface of catalyst, due to free valencies. Free valencies होने की वजह से आपका कैटलिस्ट रिएक्टेंट्स को अपनी सरफेस पर एब्जॉर्ब कर लेगा। अब आपको ये कैसा दिखने लगेगा देखो, अब ये आपको कुछ कुछ ऐसा दिखने लगेगा, ये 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 ये, और यहां पर आप लोगों को ए और बी, ए और बी, ए और बी, ए और बी, ये देखो एक सिंगल कैटलिस्ट ने अपनी सरफेस पर इतने सारे रिएक्टेंट्स को क्या कर लिया, एब्जॉर्ब कर लिया। ठीक है, क्या कर लिया, एब्जॉर्ब कर लिया। अब एब्जॉर्ब करने के बाद में डेफिनेटली सौ टका यहां से मुझे एनर्जी रिलीज होती हुई नजर आएगी। This reaction is exothermic, so because adsorption is exothermic process, the heat, the heat released is utilized, the heat released is utilized to form intermediate, to form intermediate compound. Sir ये इंटरमीडिएट कंपाउंड क्या है, देखिए मैं आपको बताता हूं। यहां पर बेसिकली क्या हो जाएगा, कुछ भी नहीं होगा। यहां पर आपका ये जो, अम, कैटलिस्ट है, आपके कैटलिस्ट ने इनको अपनी सरफेस प्रोवाइड कर दी, जमीन प्रोवाइड कर दी, और आपके रिएक्टेंट ने जैसे ही यहां पर, आपके रिएक्टेंट ने मेरे प्यारे बच्चों जैसे ही यहां पर adsoprtion किया, जैसे ही यहां पर adsoprtion किया, एनर्जी निकली, और ये एनर्जी का इस्तेमाल करके इन्होंने आपस में केमिकल बॉन्डिंग कर ली। Now this is called as intermediate compound, this is called as intermediate compound. यानी इंटरमीडिएट कंपाउंड में आपके इंडिविजुअल रिएक्टेंट्स कैटलिस्ट से जुड़े हुए हैं, आपके इंडिविजुअल रिएक्टेंट कैटलिस्ट से जुड़े हुए हैं, और ससुरे आपस में भी जुड़ गए, और ससुरे आपस में भी जुड़ गए। कोई तकलीफ, कोई परेशानी, कोई दिक्कत। और जैसे ही इंटरमीडिएट बनता है आपको यहां पर desorption होता हुआ नजर आता है, यहां पर आपको desorption होता हुआ नजर आता है। desorption का मतलब आपके सारे के सारे रिएक्टेंट जो अब तो प्रोडक्ट बन गए, बाहर निकल गए। और अब क्या हुआ, अब तुम्हारा कैटलिस्ट जैसा पहला अकेला तन्हा वेला था, ये वापस से अपना कैटलिस्ट ढेर सारी फ्री वैलेंसीज लेकर आपका कैटलिस्ट अगले लॉट के साथ में जुड़ने के लिए तैयार है। So basically this is your modern और न्यू adsorption theory. न्यू बोल लो या modern adsorption theory बोल लो। क्या ये बात मेरे प्यारे बच्चा लोगों को समझ में आई? मेरे प्यारे बकूड़ों को समझ में आई? देख लो, देख लो, देख लो मेरे प्यारे बच्चों, कोई दिक्कत, कोई परेशानी, पक्की बात, हंड्रेड परसेंट क्लियर। चलिए तो एक एक करके अपन इसके स्टेप्स लिख लेते हैं। तो क्या होगा, सबसे पहले, सबसे पहले आपको दिखाई देगा diffusion of reactants, diffusion of reactants on the surface, on the, on the surface of catalyst, on the surface of catalyst. Catalyst के सरफेस पर रिएक्टेंट आकर डिफ्यूज हुआ, यानी कि अब आपने कैटलिस्ट और रिएक्टेंट को एक मीडियम में डाल दिया, डिफ्यूजन होना शुरू हो गया। डिफ्यूजन होने की वजह से आप लोग देखेंगे that adsorption of reactants takes place, takes place on the surface of catalyst, on the surface of catalyst. क्या ये दो पॉइंट क्लियर है? मतलब सबसे पहले आपके रिएक्टेंट्स और आपके कैटलिस्ट एक दूसरे के कांटेक्ट में आएंगे। कांटेक्ट में आने के बाद adsoprtion हो जाएगा आपके कैटलिस्ट या रिएक्टेंट्स का कैटलिस्ट की सरफेस पर। फिर क्या होने लगेगा तीसरे पॉइंट में, तीसरे पॉइंट में क्या होगा, the free valencies, basically the free valencies were, the free valencies were occupied, the free valencies were occupied by the reactants, the free valencies were occupied by the reactants to get adsorbed, to get adsorbed on the surface of catalyst. ठीक है, कैटलिस्ट की सरफेस पर जो फ्री वैलेंसीज है उसका इस्तेमाल किया गया। अब क्या होगा, अब यहां पर यह होगा दैट ड्यू टू, यहां ऐसा लिखा that S adsorption, S adsorption is a is an exothermic process, is an exothermic process. The heat, the heat released is occupied, the heat released is occupied by the reactants to form intermediate compound, to form intermediate compounds. Intermediate compounds बनाने के लिए मेरे प्यारे बच्चों यहां पर इंटरमीडिएट कंपाउंड का फॉर्मेशन होने लगा उस हीट का इस्तेमाल करके। कोई दिक्कत, कोई परेशानी? फिर क्या होने लगेगा, that as reactants are converted, as reactants are converted into product, as the reactants are converted into product, जैसे जैसे ये प्रोडक्ट में कन्वर्ट होने लगेंगे, they are converted into products, desorption, desorption takes place, desorption takes place and catalyst regains its free valencies, regain its free valencies to start the another process, to start the another process. जो तुम्हारी अनदर प्रोसेस है उसमें फिर ये लग जाए। तो ये है तुम्हारे modern adsorption theory का कंप्लीट लेखा जोखा, ठीक है। So these are the points of your modern adsorption theory. आप लोग इसको किस नाम से याद रखेंगे? आप लोग इसे modern adsorption theory के नाम से याद रखेंगे। This is your modern adsorption theory, ठीक है मेरे प्यारे बच्चों, कोई दिक्कत? तो new theory is also called as modern theory, हम इसे याद करते हैं modern adsorption theory. This is modern adsorption theory, ठीक है मेरे प्यारे बच्चों। तो यहां पर आपके adsorption theory वाला पार्ट भी कंप्लीट होता है, इसको जरा इतना देख लो, फिर हम लोग आगे चलते हैं। प्लीज नोट इट डाउन प्यारे बच्चों।
इसके आगे इसका स्क्रीनशॉट लेने के बाद ये स्टेटमेंट्स का स्क्रीनशॉट ले लो। फिर हम लोग shape selective zeolites, activity, selectivity इसकी बात करेंगे, एंजाइम कैटलिस्ट की बात करेंगे। तो बात अभी बहुत सारी करनी है, चैप्टर ज़्यादा बड़ा तो नहीं है। देखो हम लोग एंजाइम कैटलिस्ट करेंगे, फिर कोलॉइड्स आ जाएगा, कोलॉइड्स में छोटी मोटी बातें और इमल्शन आ रहे हैं, मतलब चैप्टर तो फिनिश की ओर है। चलो इतना कंप्लीट करो, फिर आगे चलते हैं, नोट इट डाउन।